फ्रेंड्स, ये वीडियो Delhi University admission assistance के लिए है और आपको पता ही है कि जो आपने रजिस्ट्रेशन करवाया था जब Delhi University में, तो जो आपका ईमेल एड्रेस आपने जब वहाँ पे रजिस्टर रजिस्टर्ड करवाया था, यानी जो आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उसी के बेस पे आपका पूरा जो एडमिशन प्रोसेस है वो चलेगा। तो वो आपके पास होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है। फिर उसके बाद बात आती है परसेंटेज की, आपको परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले जनरली बेस्ट फोर या बेस्ट थ्री के बेसिस पे ही परसेंटेज कैलकुलेट की जाती है। जैसे बीए और बीकॉम के जो कोर्सेज होते हैं उसमें बेस्ट फोर कंसिडर किया जाता है जब हम परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं, और जो साइंस के कोर्सेज होते हैं उनमें मेनली बेस्ट थ्री सब्जेक्ट के बेसिस पे आपकी परसेंटेज कैलकुलेट की जाती है। और अब इन बेस्ट फोर में कौन-कौन से सब्जेक्ट इंक्लूड करते हैं और बेस्ट थ्री में कौन-कौन से कोर्स, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इंक्लूड करने हैं, ये भी सब्जेक्ट क्राइटेरिया होता है जो हर कोर्स के अकॉर्डिंग डिफर करता है। और ये सब्जेक्ट क्राइटेरिया आप आ, पता लगा सकते हैं DU की वेबसाइट पे जाके, DU UG bulletin वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे आगे एग्जांपल है हम बीकॉम ऑनर्स का, तो बीकॉम ऑनर्स में क्या होता है, बीकॉम ऑनर्स में सबसे पहली कंडीशन ये है कि आपको आपके पास ट्वेल्थ में मैथ्स होना ज़रूरी है और आपको 50, आपका मैथ्स में 50% या 50% से ज़्यादा स्कोर होना ज़रूरी है। फिर उसके बाद आपको बेस्ट फोर कंसिडर करने हैं अपनी परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए, और कौन-कौन से सब्जेक्ट, उनमें से एक लैंग्वेज होने, एक लैंग्वेज सब्जेक्ट होना चाहिए जो कि लिस्ट ए में मौजूद होना, होना चाहिए, और बाकी जो तीन सब्जेक्ट्स हैं बेस्ट थ्री वो कोर सब्जेक्ट होने चाहिए जो लिस्ट बी में मौजूद होने चाहिए। अब लिस्ट ए और लिस्ट बी क्या है दोस्तों, लिस्ट ए में वे सारे सब्जेक्ट इंक्लूडेड हैं जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं, जैसे इंग्लिश, हिंदी, मलयालम और जो जितनी रीजनल और स्टेट लैंग्वेज का एक पूरा लिस्ट है ये, और ये बुलेटिन में ही दिया होता है। और लिस्ट बी, बी में क्या होता है, लिस्ट बी में सारे कोर सब्जेक्ट्स हैं, जैसे अपनी mathematics, physics, chemistry, history, pol science और अकाउंटेंसी, बिजनेस, इकोनॉमिक्स, ये सारी चीज़ें। तो ये बात होती है। और हर कोर्स के अकॉर्डिंग, जैसे अगर हम बात करें जो बीए के कोर्स और बीकॉम के कोर्स में बेस्ट फोर के बेसिस पर अपनी परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं, और साइंस में बेस्ट थ्री के बेसिस पे जनरली हम बेस्ट थ्री ही चूज़ करते हैं। जैसे बीएससी लाइफ साइंसेज का एग्जांपल लें तो हम इंक्लूड करते हैं अपनी परसेंटेज कैलकुलेट करते वक्त तीन सब्जेक्ट्स को, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो ये सब्जेक्ट क्राइटेरिया होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना जरूरी है अपनी परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए। सब्जेक्ट क्राइटेरिया को फॉलो नहीं करते हैं, यानी आप अपनी परसेंटेज कैलकुलेट करते वक्त आप आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जेक्ट उसमें इंक्लूड कर लेते हैं और अप्लाई कर देते हैं तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। तो आपको सब्जेक्ट क्राइटेरिया सबसे पहले, मतलब बेस्ट फोर या बेस्ट थ्री कैलकुलेट करते वक्त आपको ध्यान रखना होगा कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इंक्लूड करने हैं। तो ये है दोस्तों। फिर उसके बाद एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, अब की बार डिडक्शन नहीं है दोस्तों कोर्सेज में। अगर आप कोई भी स्ट्रीम चेंज करते हैं तो डिडक्शन नहीं होता। जैसे आप, आपके पास सब्जेक्ट हैं साइंसेज के ट्वेल्थ में, पर आपको आर्ट के कोर्सेज में एडमिशन लेना तो अब की बार जो पहले क्या होता था, आपको स्ट्रीम चेंज पर कुछ ना कुछ परसेंटेज, फाइव परसेंट या टू पॉइंट फाइव परसेंट डिडक्ट करना होता था अपनी एग्रीगेट परसेंटेज में से। फिर आ, मतलब आपकी जो टोटल एग्रीगेट परसेंटेज हो गई उसमें से आपको टू पॉइंट फाइव या फाइव परसेंट परसेंटेज आपको अंडर वैल्यू करनी होती थी अपनी एग्रीगेट। फिर उसके बाद आप कंपेयर कर सकते थे कट ऑफ के साथ। पर अब की बार ये नहीं है दोस्तों, अब की बार DU ने पहले ही डिक्लेयर कर दिया था, अब की बार अगर आप स्ट्रीम चेंज कर रहे हो तो कोई डिडक्शन नहीं होगा। बेस्ट फोर अगर आपके आ, आप मतलब कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं तो इस वीडियो के लास्ट में आपको नंबर दिए जाएंगे, मतलब आप एक पूरा स्टूडेंट हेल्प डेस्क का पोस्टर मिलेगा जिसमें अलग-अलग वॉलंटियर्स के नंबर होंगे, तो आप उन पे कॉल करके अपने बेस्ट फोर या बेस्ट थ्री कंफर्म कर सकते हैं कि हम ये इंक्लूड करें या ना करें। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है सब्जेक्ट क्राइटेरिया वाली। तो दोस्तों मैंने अब, अब आपको बताया कि डिडक्शन अब की बार नहीं है, अब की बार यूनिवर्सिटी ने पहले ही क्लैरिफाई किया था, कर दिया था कि अब की बार स्ट्रीम चेंज पर कोई भी डिडक्शन नहीं होगा। और अगर आपको बीए प्रोग्राम में कोई भी कोर्स में एडमिशन लेना, BA programme history plus pol science या जियोग्राफी प्लस हिस्ट्री, तो भी आपके पास ये ज़रूरी नहीं है कि आप, आपके पास यही सब्जेक्ट हों। मतलब जो BA programme history plus pol science का एग्जांपल लें तो आपको बेस्ट फोर के बेसिस पे ही कैलकुलेट करनी है अपनी परसेंटेज। पर बेस्ट फोर में आपको एक लैंग्वेज कोर्स लेना है जो अपना लिस्ट, लिस्ट ए में होना चाहिए। और बेस्ट थ्री में पहले क्या होता था कि बेस्ट थ्री में आपको बेस्ट थ्री में से आपके दो सब्जेक्ट्स यही होने चाहिए, हिस्ट्री और पोल साइंस। पर अब की बार ये ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पहली बार, पहले क्या होता था कि हिस्ट्री प्लस पोल साइंस बहुत ज़रूरी है, और अगर ये नहीं होंगे, अगर दूसरे आप कोई नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट लेंगे तो आपका 2.5% डिडक्शन होगा पर नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट। तो ये था। पर अब की बार कोई भी डिडक्शन नहीं है। अगर आपके पास हिस्ट्री प्लस पोल साइंस नहीं है ट्वेल्थ में, ये सब्जेक्ट नहीं है, तो भी आप BA programme history plus pol science में एडमिशन आराम से ले सकते हैं। पर एक बार कई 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 कोर्सेज में हो सकता है कि डिडक्शन है, कई मतलब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है, तो आप क्या कर सकते हैं, ये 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 चीज़ मैं आपको थोड़ा सा आगे बताऊंगा इसी वीडियो। तो बेस्ट फोर और बेस्ट थ्री के बेसिस पर परसेंटेज कैलकुलेट करने के बाद अगला स्टेप है कट ऑफ का आना। जो कट ऑफ आएंगी आप आराम से DU की वेबसाइट पे जाके हर कॉलेज हर कोर्स की आपको हर स्ट्रीम की आपको कट ऑफ मिल जाएगी, उसको डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हैं। तो अगर आपका एडमिशन आप एलिजिबल हैं, आपकी परसेंटेज उस कॉलेज के कोर्स, उस कोर्स जिस कोर्स में आप एडमिशन चाहते हैं उस कोर्स में आपका एडमिशन हो रहा है, आपकी कट ऑफ क्लियर कर रहे हैं अगर आप, तो आप सिंपली DU की वेबसाइट पे जाके एडमिशन पोर्टल पे जाके वहाँ पर अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से लॉगिन करें। और पर फिर उसके बाद भी अगर आपको बेस्ट फोर में जो डिडक्शन का कन्फ्यूज़न है कि आपका 2.5% डिडक्ट होगा स्ट्रीम चेंज पर, या आप ने दो जो लिस्टेड सब्जेक्ट लिए में बी ए प्रोग्राम लिस्ट दो लिस्टेड डिसिप्लिन सब्जेक्ट्स में एडमिशन लिया है, अगर आपका उसका अभी भी डर है कि डिडक्शन होगा नहीं होगा, तो आप एक ऑप्शन है वहाँ पर सजेस्टिव परसेंटेज, जो सजेस्टिव परसेंटेज पर आप क्लिक करके वहाँ से अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो फिर उसके बाद डाउट क्लियर करने के बाद आप क्या, आप सीधा, आप अगर डाउट है तो क्लियर कीजिए, अगर नहीं है तो सीधा एडमिशन प्रोसेस पर आइए। आप वहाँ पर आपको दिखेगा कि apply under this cut off, यानी जो कट ऑफ आई हुई है उस टाइम, उस कट ऑफ के अंडर आपको अप्लाई करने के लिए वहाँ पर ऑप्शन मिलेगा और अप्लाई का बटन वहाँ पे मिलेगा। यानी अगर फर्स्ट कट ऑफ आई है तो आपको वहाँ पे लिखा हुआ होगा apply under first cut off और वहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन होगा, तो आपको अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके, आपका जो इंटरफेस खुलेगा, जो अगला आपको दिखेगा पेज, उस पर होगा सिलेक्ट कोर्स और सिलेक्ट कॉलेज। तो आपको जिस कोर्स में एडमिशन लेना है और जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हो रहा है वो आपको वहाँ पे सिलेक्ट करके और नीचे कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं, जैसे मैं डिक्लेयर करता हूँ कि सारी जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने प्रोवाइड कर रखी है वो सारी सही हैं और आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो बिल्कुल ओरिजिनल है, आपने अपलोड करे हैं रजिस्टर रजिस्ट्रेशन के टाइम, तो ये सारी आपको टिक मार्क करनी है और फिर आपको सिंपली अप्लाई कर देना कर देना है। तो बिल्कुल ही सिंपल प्रोसीजर है दोस्तों अप्लाई करने का। और आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अर्ली मॉर्निंग या लेट नाइट में आप ये काम करें, मतलब क्योंकि आपकी बात DU में जो एडमिशन हो रहे हैं वो ऑनलाइन हो रहे हैं, इसलिए DU की जो वेबसाइट है वो काफ़ी ज़्यादा क्रैश कर रही है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप या तो सुबह जल्दी जल्दी सुबह या फिर देर रात को आप अप्लाई करने की कोशिश करें। तो ये हो गया। फिर उसके बाद अप्लाई करने के बाद आपका प्रोसेस होगा। फिर उसके बाद आपकी जो आप अगर आपका जो अप्लाई हो गया, फिर आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ऑटोमेटिकली कॉलेज के पास चले जाएंगे जिस कॉलेज में आपने अप्लाई किया है, और वो वेरीफाई करेंगे। अब उन डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। आ, मतलब वो क्या करेंगे, जैसे आपने सुबह जल्दी आपने अप्लाई कर दिया चार बजे या पाँच बजे, तो पर कॉलेज जो खुलता है वो दस के आसपास खुलता है, तब वो जाकर जो एडमिनिस्ट्रेशन वाले जाकर अपना वेरीफाई करेंगे तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो बिल्कुल भी पैनिक ना हो यहाँ पर, आराम से आपके सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। फिर आपका जो एडमिशन है वो प्रिंसिपल द्वारा अप्रूव होगा, मतलब प्रिंसिपल आपके डैशबोर्ड पे दिखाएगा कि आपके जो डॉक्यूमेंट है वो प्रोसेसिंग में है, वेरीफाई हो रहे हैं। और उसके बाद आपका आप अगर फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद आपका आएगा प्रिंसिपल की अप्रूवल, तो फिर उसके बाद आपका आपको दिखाएगा कि ये डॉक्यूमेंट्स प्रिंसिपल से भी अप्रूव हो चुके हैं। फिर इस प्रिंसिपल के अप्रूव होने के बाद आपको पेमेंट करने का लिंक मिलेगा। आप वहां पर पेमेंट उस लिंक पर जाकर जितनी भी उस कोर्स की फ़ीस है वो आप पे कर सकते हैं। एनुअल फ़ीस आपको पे करनी होती है, तो आप वहां पर जाकर उस लिंक पर क्लिक करके आप वहां पर अपनी पेमेंट कर सकते हैं।
तो ऐसी बात है दोस्तों। आ, तो यहाँ पर पेमेंट में भी काफ़ी ज़्यादा क्वेरी रहती है। जैसे क्या होता है कि एक स्टूडेंट ने अप्लाई किया था, पेमेंट लिंक भी आ गया, मतलब अप्रूव कर दिया प्रिंसिपल ने, पेमेंट लिंक भी आ दिया आ गया, उन्होंने पेमेंट करी और उनके बैंक अकाउंट से कट भी गई पेमेंट, पर वो पेमेंट लिंक वहाँ से नहीं हटा। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपके अकाउंट में से पैसे तो कट गए हैं, पर यूनिवर्सिटी के बैंक अकाउंट में अभी वो वहाँ पे नहीं पहुँचे हैं, अभी क्रेडिट नहीं हुए हैं। तो इसलिए आपको ये बात ध्यान रखनी है, आपको ये इंश्योर करना है कि वो जो पे, आपके पेमेंट करने के बाद वो लिंक है वो वहाँ से हट जाए। अगर नहीं हट रहा और आपके अकाउंट से पैसे कट गए तो आप पेमेंट क्वेरी सेल में उसी दिन आप आ, मेल कीजिए, वहाँ पे ईमेल एड्रेस दिया होगा और दो नंबर दिए होंगे, वहाँ पे आप आप जाकर आप बात कर सकते हैं। तो ये पेमेंट से रिलेटेड क्वेरी के लिए आपको ईमेल दिया होगा, वहाँ से जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं आराम से, आपका सोल्व हो जाएगा। ठीक है। तो जब आप पेमेंट कर देंगे तभी आपका पूरा जो एडमिशन है वो पूरा आपका अप्रूव माना जाएगा, मतलब आपका सक्सेसफुल माना जाएगा पूरा एडमिशन। और अप्रूव होने के बाद, आपका कंप्लीट होने के बाद, पेमेंट होने के बाद आपको क्या करना है, आपको ट्रांजैक्शन आईडी जो है, आपने जिस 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 ट्रांजैक्शन आईडी से जो पेमेंट करी है वो आपको सेव कर लेनी है और जो रिसीट आएगी उसको प्रिंट कर लेना है, सेव कर लेना है। और बाय द वे बीच में अगर आपका एडमिशन किसी भी कारण रिजेक्ट हो गया, आपके कॉलेज रिमार्क्स आपको कंटिन्यूसली चेक करने हैं, कॉलेज रिमार्क्स में दिखाएगा कि आपका एडमिशन रिजेक्ट हुआ है या आपका एडमिशन वेरीफाई हुआ है या आपका एडमिशन डन हो गया है। तो आपको कॉलेज रिमार्क्स बार बार विजिट करके एक बार दे, ज़रूर देखना है। अगर आपका एडमिशन रिजेक्ट हो गया है तो उसका भी कारण कॉलेज रिमार्क्स आपके डैशबोर्ड पे एक ऑप्शन होगा, कॉलेज रिमार्क्स की हेडिंग होगी, उसके नीचे ही दिया होगा। तो उसके उसके अकॉर्डिंग जैसे कई बार क्या होता है कि जो बेस्ट फोर का क्राइटेरिया है उसको गलत ले लेते हैं स्टूडेंट्स और इसकी इसी वजह से उनका जो एडमिशन है वो रिजेक्ट हो जाता है। और सबसे ज़रूरी बात ये बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपका एडमिशन किसी कोर्स में किसी भी कॉलेज में फर्स्ट कट ऑफ में हो रहा था पर आपने नहीं लिया वहाँ पर या आपका नहीं हो पाया और आप सेकंड कट ऑफ में आप एडमिशन वहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपका एडमिशन, आपका जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों। मान लीजिए आप आ, किसी भी बीए प्रोग्राम, बीए ऑनर्स में, इंग्लिश ऑनर्स में आपको एडमिशन लेना है और जनरल कैटेगरी की जो परसेंटेज है वो 95% है Ramjas College की या कोई भी बड़े कॉलेज की, उसकी फर्स्ट कट ऑफ है ये। आपके 95 थे पर आप अप्लाई करना भूल गए और जो सेकंड कट ऑफ आई उसमें 92% आ गया अगली, जो तब आप अप्लाई करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये बात आपको पूरे ढंग से आपको मतलब कंसिडर करनी है यहाँ पर। अगर आप अपने फेवरेट कॉलेज में कट ऑफ क्लियर कर रहे हैं उस कोर्स में तो आप डेफिनेटली उसी कॉलेज में एडमिशन लीजिए, आपके फेवरेट कॉलेज में एडमिशन लीजिए, वो चाहे नॉर्थ कैंपस का हो या साउथ कैंपस का हो। फिर मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि कई स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, कई स्टूडेंट्स सोच लेते हैं कि उनका जो कट ऑफ, उनका जो परसेंटेज है वो कट ऑफ की परसेंटेज से दो या तीन परसेंट कम होता है। तो वो सोचते हैं कि अपकमिंग कट ऑफ्स में से उन आ, उनका एडमिशन आराम से हो जाएगा और कोई भी कॉलेज में अप्लाई नहीं करते, वो वेट करते हैं उसी कॉलेज की कट ऑफ नीचे आने का। तो ऐसा मत कीजिए दोस्तों, आ, वो फ्यूचर की बात है, वो एक अनसर्टेन चीज़ है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा, पहले आपका जिस कॉलेज में एक बार एडमिशन हो रहा है उस कॉलेज में आप एडमिशन ले लीजिए। मतलब जो कॉमनसुरेट काम चलाऊ, मतलब ठीक ठाक कॉलेज है, आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें। आपको साउथ कैंपस में हो रहा है, आप साउथ कैंपस में एक बार एडमिशन लें, फिर उसके बाद अपकमिंग कट ऑफ्स का वेट करें, फिर आप अपना जो अपकमिंग कट ऑफ्स में आपका एडमिशन है वो आप आराम से वहाँ से एप्लीकेशन विड्रॉ करके दूसरे आपके फेवरेट कॉलेज में आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और एक बात और दोस्तों, कैंसिल कैसे करते हैं, आप अपने सिंपली आपको अपने डैशबोर्ड में जाना है, वहाँ पर आपको कैंसिल एप्लीकेशन का वहाँ पर दिख जाएगा ऑप्शन, उस पर क्लिक करके आपको वन थाउजेंड एक हज़ार कैंसिलेशन फ़ीस पे करनी पड़ती है। आप एटीएम या जितने भी पेमेंट मेथड से वहाँ दिए होते हैं उनसे पे कर सकते हैं आराम से। फिर उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो कैंसिल माना जाएगा और आप अपकमिंग कट ऑफ्स में अप्लाई कर सकते हैं। और एक ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि आप एक कट ऑफ में, मतलब अगर आपका सेकंड कट ऑफ में आ, आया एडमिशन, आपने किस इसी किसी कॉलेज में ले लिया और वहाँ आपका पेमेंट हो गया और आपका एडमिशन सक्सेसफुल हो गया, तो उसी कॉलेज में आप अपने खुद से विड्रॉ करके उसी कट ऑफ में दूसरे कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकते। अगर आपका एडमिशन रिजेक्ट हो गया है तो आप बेशक ले सकते हैं दूसरे कॉलेज में एडमिशन, या आपका एडमिशन उन्होंने कॉलेज वाला कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन ने आपका रिजेक्ट कर दिया है तो आप दूसरे कॉलेज में आराम से ले सकते हैं, पर आपका आप खुद विड्रॉ करके नहीं ले सकते। तो ये चीज़ है। फिर उसके बाद पैनिक होने वाली बात नहीं है दोस्तों, और पेमेंट का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आप दूसरे कॉलेज में मान लें अपने आपका अपकमिंग कट ऑफ्स में आपका बढ़िया कॉलेज में एडमिशन हो रहा है, फेवरेट कॉलेज में एडमिशन हो रहा है, तो पर जो फ़ी है वो डिफ़र करती है, उस कॉलेज की काफ़ी ज़्यादा फीस है पर दूसरे कॉलेज की फ़ी कम है, तो जो फ़ी एडजस्ट हो जाएगी। अगर फ़ी ज़्यादा है उस कॉलेज की तो आपको लिंक मिल जाएगा और जो एडिशनल अमाउंट है वो आपको पे करनी पड़ेगी। और अगर उस कॉलेज की अगले जिस जिसमें आपका एडमिशन लेना चाहते, फेवरेट कॉलेज जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं उस कॉलेज की फ़ी कम है और उस पहले वाले की ज़्यादा थी, तो आपको रिफ़ंड आराम से मिल जाएगा दोस्तों। तो उसकी फ़ी पे, पेमेंट के लिए आ, आपको ज़्यादा वेरी वरी करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि पेमेंट करने के बाद वहाँ से आपका लिंक हट जाए। और अगर एरो एरर शो करने लगता है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप आ, पेमेंट के लिए थोड़ा सा वेट करें, आ, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है DU की वेबसाइट पे, DU की वेबसाइट क्रैश कर जाती है कई बार, बहुत ज़्यादा बार। तो आप लेट नाइट या अर्ली मॉर्निंग में ट्राई करें इसे। और आप एक बार डिडक्शन वाला ज़रूर ध्यान रखें, आप सब्जेक्ट अपना परसेंटेज सजेस्टिव परसेंटेज में जाके एक बार वेरीफाई ज़रूर करें, क्योंकि हर कॉलेज की अपना अलग सब्जेक्ट क्राइटेरिया होता है, तो आप वहाँ से वेरीफाई एक बार ज़रूर कर लें दोस्तों।
वैसे यूनिवर्सिटी ने खुद की गाइडलाइंस में सब्जेक्ट क्राइटेरिया और सारी चीज़ें दे रखी हैं, आप आराम से जाके पढ़ सकते हैं वहाँ से बुलेटिन डाउनलोड करके। और अब की बार क्योंकि पेमेंट एरर आते हैं और क्योंकि ऑनलाइन प्रोसीजर एडमिशन के लिए अप्लाई करने के लिए तो उन्होंने हर कॉलेज के नोडल ऑफिसर Nodal Officer का नंबर प्रोवाइड कर रखा है। तो वो पीडीएफ भी आप DU की वेबसाइट पे D U dot A C dot dot in पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में Nodal Officer की पीडीएफ का लिंक भी मिल जाएगा। मुझे नहीं लगता आपका कोई और डाउट अभी रह गया। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है स्टिल अभी तो आप इन जो अभी आपके पा, आपके पास इस वीडियो में जो नंबर अपीयर होंगे वहाँ आप कॉल करके ये क्वेरीज सोल्व कर सकते हैं। वो हमारे स्टूडेंट वॉलंटियर्स हैं जो आपकी हेल्प करेंगे। तो स्टूडेंट यूनिटी लॉन्ग लिव, इंकलाब जिंदाबाद।